हेलो दोस्तों, मेरा नाम है कमल जोशी। दोस्तों, आज बात करेंगे Diesel-generator में किस ग्रेड का इंजन ऑयल यूज किया जाता है और उस ग्रेड के ही इंजन ऑयल को क्यों यूज किया जाता है, उसके ऊपर भी मैं थोड़ा सा आपको बेसिक बताने की कोशिश करूँगा। तो दोस्तों, आप देख रहे हैं मेरा चैनल zig zag technical. तो दोस्तों, सबसे पहले मैं आपको बता रहा हूँ कि जो डीजल इंजन है, होते हैं, कोई भी हमारा डीजल इंजन हो तो उसका जो इंजन ऑयल हो, यूज होता है, उसे यूज़ करने के दो मेन पर्पज़ होते हैं। एक तो होता है लुब्रिकेशन और दूसरा होता है कूलिंग। तो लुब्रिकेटिंग एजेंट की तरह भी काम करता है इंजन ऑयल और कूलिंग एजेंट की तरह भी हमारा काम करता है। तो सबसे पहले कूलिंग की बात करें, क्योंकि इसके अंदर एक मूवेबल पार्ट्स रहते हैं। जो भी हमारा जनरेटर होगा, उसका जो इंजन होगा, उसमें मूवेबल पार्ट्स होंगे, उसमें क्रैंकशाफ्ट होगी, उसमें गियर्स होंगे, उसमें बियरिंग्स होंगी। तो अलग-अलग चीज़ें एक इंजन के अंदर रहती हैं, अलग-अलग पार्ट्स, मूवेबल पार्ट्स। तो उसके अंदर जो ऑयल रहता है उसकी कूलिंग के लिए हम लोग उससे ऑयल को सर्कुलेट करते हैं और सर्कुलेशन के दौरान उसको रेडिएटर के थ्रू गुजारा जाता है। तो रेडिएटर क्या करता है, उस जो ऑयल है उसमें से हीट को एक्सट्रैक्ट करता है। तो हीट एक्सट्रैक्ट करके फिर से थोड़ा सा कूल करके इस ऑयल को फिर से सर्कुलेशन में लाया जाता है। तो पहला काम तो इसका कूलिंग का हो गया और दूसरा काम होता है लुब्रिकेशन का। लुब्रिकेटिंग, लुब्रिकेटिंग एजेंट जो भी हमारे रहते हैं उनमें सबसे बेस-, बेसिक जो चीज़ देखी जाती है, बेसिक जो, अ, मंत्रा है उसको, अ, सजेस्ट करने का, उसकी होती है विस्कोसिटी। और विस्कोसिटी जिस भी ऑयल को हम लोग यूज करते हैं उसकी कुछ ना कुछ विस्कोसिटी रहती है। तो जो इंजन रहते हैं उनमें विस्कोसिटी को दो तरीके से सजेस्ट किया जाता है। जैसे कि अगर हमारा इंजन मैक्सिमम टेम्परेचर रीच कर जाए तो उस समय में विस्कोसिटी क्या रहेगी, और मिनिमम टेम्परेचर हमारा कहीं पर हो तो उस समय विस्कोसिटी क्या रहेगी। तो इसी को ध्यान में रखते हुए जो हमारे डीजल इंजन मैन्युफैक्चरर है, चाहे कुमिंस हो, हमारा किर्लोस्कर हो, कैटरपिलर हो, ये हमें सजेस्ट करते हैं, क्योंकि हम लोग इंडियन, एशियन कॉन्टिनेंट्स में रहते हैं तो वहाँ पर ये हमें फिफ्टीन डब्ल्यू फोर्टी ग्रेड का इंजन ऑयल सजेस्ट करते हैं। तो ये कंपनीज जो हैं फिफ्टीन डब्ल्यू फोर्टी को सजेस्ट करने का एक मेन, मेन रीज़न जो ये है कि यहाँ पर बहुत ज़्यादा ठंड नहीं पड़ती है। तो मैं थोड़ा सा आपको इसके ऊपर भी बताता हूँ। जैसे कि ये इंजन ऑयल है फिफ्टीन डब्ल्यू फोर्टी, जो इसका फिफ्टीन है ये दिखाता है कि ये माइनस सेवनटीन डिग्री सेल्सियस पर इसकी विस्कोसिटी फिफ्टीन है। तो माइनस सेवनटीन डिग्री वो भी बोल सकते हैं और जीरो फ़ारेनहाइट, भी हम इसे बोल सकते हैं। जीरो फ़ारेनहाइट पर हमारा कितना इसका विस्कोसिटी होगी फिफ्टीन, तो माइनस सेवनटीन पे सेवनटीन डिग्री सेल्सियस पर भी इसकी विस्कोसिटी 15 होगी। तो दोस्तों, जहाँ पर हमारा यूरोपियन कंटिनेंट्स हैं, जहाँ पर बहुत ज़्यादा ठंड पड़ती है, तो वहाँ पर इस 15 को यूज़ नहीं किया जाता। वहाँ पर हम लोग 5 ले लेते हैं, ज़ीरो ले लेते हैं। लेकिन अपने वहाँ क्या है कि गर्मी रहती है मोस्टली और ज़ीरो डिग्री सेल्सियस से बहुत ही कम ऐसी जगह पर हैं जहाँ पर टेम्परेचर कम होता है। तो अगर यूरोपियन कंट्रीज़ में हम इसे यूज कर रहे होते, अगर ये 15 रहेगा तो इसकी क्या होगी, जब हमारा ट्वेंटी डिग्री माइनस में गया हुआ है, thirty degree, forty degree temperature हमारा माइनस में है, तो इसकी क्या होगी viscosity, क्योंकि टेम्परेचर के साथ में घटती बढ़ती है तो viscosity बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगी, क्योंकि ये 15 ऑलरेडी है तो इसके बाद viscosity बढ़ेगी। तो ये क्या है, जब सर्कुलेट करेगा इंजन के अंदर, जब ऑयल सर्कुलेट करेगा तो उसके सर्कुलेशन में दिक्कत आएगी, तो उससे क्या होगा, हमारे जो पार्ट्स हैं अंदर वो वियर एंड टीयर की प्रॉब्लम रहेगी। और वैसे ही इस चीज़ को देखा जाता है जब हीट हो, मीन्स हमारा जैसे कि हम लोग यूज करते हैं तो ऑलमोस्ट हमारा जो डी इंजन का जो टेम्परेचर रहता है वो 80-90 तक चला जाता है। तो अगर हम बात करें हमारा कोई कभी इंजन लगातार चल रहा है तो 90 टू 100 तक अगर हमारा इंजन का टेम्परेचर चला गया है तो उस समय क्या होगा, तो viscosity हमारी क्या होगी, कम हो जाएगी। तो viscosity कम होगी तो ये जो इंजन ऑयल हम लोग यूज कर रहे हैं 40, तो इसकी जो 95 टू 100 जो 95 टू 100 डिग्री सेल्सियस पर इसकी viscosity, viscosity 40 रहेगी। तो 40 रहेगी तो जो रीजनेबल है और हमारे काम चल जाएगा 40 पे। तो उसके ऊपर हम लोग डीजल इंजन में प्रोटेक्शन यूज कर लेते हैं। 100 डिग्री से ऊपर हमारा ओवर हीट का, ओवर टेम्परेचर का हमारा इंजन में बहुत सारे अलग-अलग रहते हैं। 90 टू 100 पे हमारा टेम्परेचर की इंटरलॉकिंग होती है, तो उससे ऊपर हमारा इंजन बंद हो जाता है। तो हमारा इतना तो कम से कम विद स्टैंड कर सके। तो यहाँ पर हमारे 40 डिग्री, 40 हमारा viscosity ग्रेड रहेगा। तो viscosity हमारे यहाँ पर 40 रहेगी। तो जो अपने जो इलाके हैं उनके अपने जो इधर के देश हैं, एशियन कॉन्टिनेंट्स में जो देश हैं, वहाँ पर ये बड़ी कंपनियाँ फिफ्टीन डब्ल्यू फोर्टी को यूज़ करने के लिए बोलती हैं। तो जनरली ये जो फिफ्टीन डब्ल्यू फोर्टी है ये टेम्परेचर के अकॉर्डिंग ही चूज़ करके कंपनीज सजेस्ट करती हैं। तो जब भी आप कभी इंजन ऑयल चूज़ करें तो कंपनी से सजेस्ट कर लें कि कौन सा कंपनी का हमने किस ग्रेड का इंजन ऑयल को चूज़ करना है। वैसे तो मैंने आपको बता ही दिया है कि जनरली जो कंपनियां सजेस्ट करती हैं फिफ्टीन डब्ल्यू फोर्टी को ही यूज़ करती हैं इंजन ऑयल के लिए। जो जनरेटर रहते हैं, चाहे हमारा 320 का हो, 500 का हो, तो उससे ऊपर का भी रहता है, तो इसमें ये यूज किया जाता है। तो धन्यवाद दोस्तों मेरा वीडियो देखने के लिए, और लाइक कीजिए इस वीडियो को और सब्सक्राइब कीजिए मेरे चैनल को। धन्यवाद।